नेक्स्ट हम लोग देखेंगे अनदर इंपॉर्टेंट वीडियो में important questions, important point, clinical points जो आपके कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हो, चाहे एग्जिट एग्जाम हो, बी एच एम एस के बाद, आयुर्वेद के बाद, या फिर <clears throat> आपका एम डी एग्ज़ाम हो, पी एस सी, यू पी एस सी, सब में आपको ये बेनिफिट्स मिलेंगे यहाँ से। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन देख, पहला हम पॉइंट देखते हैं इसमें, अल्फ़ा फीटोप्रोटीन्स क्या होते हैं। अल्फ़ा फीटोप्रोटीन्स क्या होते हैं? अल्फ़ा फीटोप्रोटीन्स या हम इसे बोलते हैं ए एफ पी भी बोलते हैं, अल्फ़ा फीटोप्रोटीन, ठीक है, या ए एफ पी भी बोलते हैं। ये एक प्रोटीन होता है, ये एक प्रोटीन है, नाम से दिखता है प्रोटीन, और जो liver and yolk sac of foetus, मतलब जो, जो इंट्रायूट्राइन लाइफ में जो बेबी है, ठीक है, इंट्रायूट्राइन लाइफ में मतलब जो प्रेगनेंसी के दौरान या जो नौ महीने अंदर जो बेबी है, जब फीटस बोलते हैं, जो इंट्रायूट्राइन लाइफ में होता है, प्लासेंटा के अंदर होता है, उस फीटस के यॉक सैक एंड उसके लीवर से, पहले तो यॉक सैक होता है और आगे जाके जैसे एज बढ़ती है उसका नाइन मंथ के पास पहुंचता है तो लीवर डेवलप होने लगता है। तो यॉक सैक एंड लीवर, वहाँ से आपको, वहाँ से क्या प्रोड्यूस होता है कि स्पेसिफिक टाइप का प्रोटीन प्रोड्यूस होता है, इसका नाम होता है अल्फ़ा फीटोप्रोटीन। अल्फ़ा फीटोप्रोटीन एक टाइप ऑफ प्रोटीन होता है जो फीटस से निकलता है, जो बच्चा माँ के पेट के अंदर है, यूट्रस में है, प्लासेंटा के अंदर है, जो स्टार्टिंग में यॉक सैक और फिर लीवर सेल फॉर्म होती हैं, लीवर सेल बनता है या लीवर फॉर्म होता है, दोनों से, लीवर सेल से यानी यॉक सैक ऑफ फीटस से क्या फॉर्म होता है, प्रोटीन फॉर्म होता है, इसका नाम होता है अल्फ़ा फीटोप्रोटीन होता है। अल्फ़ा फीटोप्रोटीन जो होता है has no normal function in adult. Adult में इसका कोई भी काम नहीं होता है, नो नॉर्मल फंक्शन, एडल्ट में ये इसका कोई भी काम नहीं है, ये आपको एडल्ट में कोई काम नहीं, very very has no normal function, normal function नहीं है। Alpha fetoprotein tumour marker tested is blood test. Alpha fetoprotein tumour marker test is a blood test, ये एग्जाम में आता है। यदि आपको alpha fetoprotein tumour marker test जो करना है वो कौन सा टेस्ट है, ब्लड टेस्ट है। आप ब्लड टेस्ट, एक ब्लड टेस्ट होता है, ब्लड से करते हैं। अल्फा फीटो प्रोटीन टेस्ट जो है इज परफॉर्म टू मेजर, करते क्यों हैं, ठीक है, diagnosis and monitoring fetal distress and fetal abnormalities, ठीक है। हमने बोला कहाँ से निकलता है, फीटस के लीवर और यॉक सैक से प्रोड्यूस होता है, ये एक प्रोटीन होता है, वहाँ से प्रोड्यूस होता है। एडल्ट में इसका नॉर्मल फंक्शन नहीं होता है। इसका इसमें हमको क्या है, alpha feto protein tumour marker test, exam में आगे पूरा नाम ट्यूमर मार्कर टेस्ट, ये कौन सा है, ब्लड टेस्ट होता है। ये जो हम लोग टेस्ट कराते हैं वो क्यों कराते हैं, वो इसलिए कराते हैं डायग्नोसिस करने के लिए, मॉनिटर करने के लिए फीटल डिस्ट्रेस या फीटल एबनॉर्मलिटी, जो बच्चा अंदर डेवलप हो रहा है उसमें कोई एबनॉर्मलिटी तो नहीं है, उसमें किसी प्रकार का कोई डिस्ट्रेस तो नहीं है, उसको पता करने के लिए अल्फ़ा फीटोप्रोटीन कराया जाता है। अल्फ़ा फीटोप्रोटीन जो है टेस्ट जो है use to help diagnosis the certain type of cancer and detect some liver disorders. Cancer को पता करने के लिए भी एंड लीवर डिसऑर्डर को पता करने के लिए भी, ठीक है। तो फीटल डिस्ट्रेस, फीटल एबनॉर्मलिटी को, ठीक है, एंड डायग्नोसिस करते हैं सर्टेन टाइप ऑफ कैंसर को भी and detect some liver disorders को भी हम लोग देखते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं elevated serum concentration of alpha fetoprotein. आपको ऐसी कौन सी क्लिनिकल कंडीशंस होती हैं जब आपको अल्फ़ा फीटोप्रोटीन का लेवल आपको कैसा मिलता है, ज़्यादा मिलता है, अधिक मिलता है, ठीक है। ब्लड टेस्ट है इसलिए यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, एलिवेटेड सीरम कंसंट्रेशन, मतलब ब्लड में अल्फ़ा फीटोप्रोटीन का लेवल इंक्रीज हमको मिलता है, तो हम बोलेंगे neoplastic and non neoplastic clinical condition. Neoplastic मतलब जो ग्रोथ है, एक्स्ट्रा ग्रोथ है, ट्यूमर वाली ग्रोथ है, उसे हम नियोप्लास्टिक बोलते हैं। और नॉन ट्यूमर ग्रोथ की हम बात करेंगे तो उसको हम नॉन नियोप्लास्टिक कंडीशन बोलते हैं। तो नियोप्लास्टिक कंडीशन की बात करेंगे, ग्रोथ की बात करेंगे, ट्यूमर ग्रोथ की बात करेंगे तो लीवर कैंसर में, germ cell tumour of testis में, cancer of colon, pancreas and lungs. Very very important question है। अल्फ़ा फीटोप्रोटीन का लेवल हमको बढ़ के मिलता है, लेकिन यदि हम न्यू नियोप्लास्टिक मतलब कैंसर वाली कंडीशन की बात करेंगे तो लीवर कैंसर में, कोलन कैंसर में, पेनक्रियास के कैंसर में, लंग्स कैंसर में and germ cell tumour of testis में हमको मिलेगा। टेस्टिस की जर्म सेल जो होती है, जर्म सेल फॉर्म होती है, germ cells tumour of testis मिलेगा। तो liver, testis, germ cell tumour of testis हो गया, कोलन हो गया, पेनक्रियाज हो गया, लंग्स में आपको मिलेगा। लेकिन नॉन नियोप्लास्टिक कंडीशन होती है pregnancy, fetal distress, hepatitis, fetal disease and cirrhosis, ठीक है। नॉर्मली ये बच्चों में निकलता है, ठीक है ना। आपको आ, बात करेंगे एलिवेटेड नॉन नियोप्लास्टिक ग्रोथ की बात करें तो प्रेगनेंसी में आपको मिल सकता है, क्योंकि उस टाइम बच्चा डेवलप हो रहा है उसमें आपको मिलेगा, ठीक है। फीटल डिस्ट्रेस की कंडीशन होगी तो आपको मिलेगा, हेपेटाइटिस हो जाएगा तो आपको मिलेगा, फीटल डेथ होगी तो आपको मिलेगा, एंड सिरोसिस मतलब बच्चा जो है प्लासेंटा के अंदर उसका डेथ हो गई है तो अब आपको मिलेगा, सिरोसिस लीवर डिजीज़ मिलेगा, हेपेटाइटिस में मिलेगा, फीटल डिस्ट्रेस में मिलेगा, प्रेगनेंसी मिलेगा। ये पांच क्लिनिकल कंडीशन होती हैं जो नॉन नियोप्लास्टिक होती हैं, यहाँ पर आपको इनका लेवल हाई मिलता है। ठीक है, आगे बात करते हैं radio immuno assay of maternal serum for alpha fetoprotein. क्या बोल रहा है? Radio immuno assay of maternal serum for alpha alpha fetoprotein provide provides uh, a useful in invasive screening test to monitoring high risk pregnancy. High risk pregnancy को मॉनिटरिंग करने के लिए, हाई रिस्क प्रेगनेंसी को हाई रिस्क प्रेगनेंसी को मॉनिटरिंग करने के लिए, ठीक है, आप एक स्क्रीनिंग टेस्ट आप करते हैं। कौन सा करते हैं? Maternal serum for alpha fetoprotein, maternal serum for alpha fetoprotein का रेडियो इम्यूनो टेस्ट करते हैं जो हमको हाई प्रेगनेंसी रिस्क को मॉनिटर करने में हेल्प करता है। हाई मॉनिटर हाई मॉनिटर मतलब हाई रिस्क प्रेगनेंसी उसको मॉनिटर करना है तो हम क्या करेंगे? Maternal serum for alpha fetoprotein कराएंगे। M S F P F sorry M S A F P नाम का टेस्ट होता है, रेडियो से कराएंगे जो हमको हेल्प करता है। आगे बात करेंगे ऑप्टिमम टाइम ऑफ स्क्रीनिंग जो होता है, इसका टाइमिंग का जो होता है, इस टेस्ट का टाइमिंग का जो स्क्रीनिंग है करने का टाइम होता है सोलह से ट्वेंटी वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी के सोलह वीक से लेके ट्वेंटी सिक्सटीन टू ट्वेंटी वीक्स के बीच में ये टेस्ट कराया जाता है। M S A F P maternal serum for alpha fetoprotein जो है ये कराते कब हैं? सिक्सटीन टू ट्वेंटी वीक्स में हम कराते हैं। ठीक है, आगे बात करते हैं कि भाई एलिवेटेड जो आपका मैटरनल सीरम फॉर जो है ये लेवल, ठीक है, इसका एलिवेशन आपको कब कब मिलता है। ठीक है, अभी हमने ऊपर देखा कि सिर्फ कौन कौन सी नियोप्लास्टिक हो गया। अब हम बात करेंगे मैटरनल मतलब प्रेगनेंस प्रेग्नेंट वुमेन की हम बात कर रहे हैं ना। प्रेग्नेंट वुमेन में अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल आपको एलिवेटेड कब मिलता है, कब मिल सकता है? प्रेग्नेंट लेडी में आपको अल्फा फीटोप्रोटीन जो है, प्रेग्नेंट लेडी का अल्फा फीटोप्रोटीन जो है आपको कब एलिवेटेड मिलता है, कब ज़्यादा आपको मिल सकता है। तो पहले हम बात करेंगे फीटल कॉज की, मतलब फीटल के कारण जो अंदर बच्चा डेवलप हो रहा है उसके कारण से कब होगा। ओपन न्यूरल ट्यूब में कंडीशन में, टर्नर सिंड्रोम की कंडीशन में, मल्टीपल प्रेगनेंसी में, मल्टीपल ट्विंस वगैरह जो होते हैं उसकी हम बात कर रहे हैं। मल्टीपल प्रेगनेंसी के बाद है Sacrococcygeal, sacrococcygeal teratoma, sacrococcygeal teratoma, very very important जो फीटल डिजीज की हम बात कर रहे हैं, सैक्रोकॉक्सियल टेरेटोमा, ठीक है। मिस्ड या थ्रेटेंड एबॉर्शन या fetal death, missed abortion, threatened abortion या फीटल डेथ की कंडीशन में आपको मैटरनल जो है आपको अल्फा फीटो जो प्रोटीन है इसका लेवल हाई मिलेगा, ठीक है। सिस्टिक हाइग्रोमा, सिस्टिक हाइग्रोमा की क्लिनिकल कंडीशन जो भी आपको जो फीटस में मिलेगा, ठीक है। आगे है एक्सो, एक्सोस्ट्रोफाई ऑफ ब्लैडर, ठीक है, exstrophy of bladder, exstrophy of bladder ये भी आपको बच्चे में जो फीटल में मिलेगा। Fetal cutaneous disorder, fetal cutaneous disorder इस कंडीशन में आपको मिलेगा, ठीक है। एक्सोम, एक्सोम पोलोज गैस्ट्रोचियासिस, ठीक है, एक्सोमफेलोस गैस्ट्रोचियोसिस ये भी एक फीटल डिजीज है, ठीक है। हेमेंजियोमा ऑफ कॉर्ड या haemangioma of placenta, haemangioma of cord या haemangioma of placenta, Meckel syndrome, Meckel syndrome, congenital nephrosis and un, un, under under estimated gestation, ठीक है, अंडर एस्टिमेटेड, अंडर एस्टिमेटेड गेस्टेशन। तो ये सब की सब जो क्लिनिकल कंडीशन है आपको याद होना चाहिए। ये सब फीटल मतलब बच्चे के कारण, बच्चे में प्रॉब्लम के कारण आपको मदर में अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल ज़्यादा मिलता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं मैटरनल कॉज, माँ के कारण, ठीक है। तो माँ में क्या हो, लाइक हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो गया हो, हेपेटाइटिस हो गया हो या एसएलई हो गया हो। बच्चा सब कुछ ठीक है लेकिन बच्चे में हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा हो गया है, हेपेटाइटिस हो गया है उसको एंड एसएलई हो गया है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, तो उसकी बॉडी में माँ के ब्लड में आपको अल्फा फीटोप्रोटीन का लेवल ज़्यादा मिलता है, ठीक है। आगे हम बात करते हैं लो लेवल की बात करते हैं। लो लेवल ऑफ मैटरनल जो है अल्फा फीटोप्रोटीन लेवल कब होता है लो, तो आपको होता है फीटल ऑटोसोमल एन्यूप्लॉइड्स, ठीक है। फीटल ऑटोसोमल एन्यूप्लॉइड्स में आपका आएगा Down syndrome and trisomy 18, very very important याद रखना है आपको। लो लेवल कब मिलेगा, ट्राइसोमी 18 होगा या डाउन सिंड्रोम होगा। आगे बात करेंगे non viable gestation, non viable gestation, non viable gestation, over estimated gestation, over estimated, over estimated gestation में आपको लो लेवल मिलेगा, अंडर एस्टिमेट में हाई लेवल मिलेगा, अपन ने अभी आगे देखा है। एंड लास्ट हम बात करेंगे वो एवरेज मैटरनल वेट, जो आपका मैटरनल वेट है, जो माँ का वजन है अकॉर्डिंग टू प्रेगनेंसी, वो कितना बढ़ रहा है उस पर हम बात करेंगे। तो average maternal weight, over estimated gestation, non viable gestation and Down syndrome and trisomy 18। यहाँ पर आपको low level of feto alpha feto protein आपको मिलेगा, ठीक है। तो माँ के ब्लड में जो अल्फा फीटो प्रोटीन है वो ज़्यादा मिल रहा है, उसके दो कारण हैं, एक जो बच्चा है उस कारण से हो सकता है या मैटर्न मतलब माँ में कोई डिजीज़ हो। दूसरा लो लेवल के आपको मैंने ये चार इंपॉर्टेंट कॉज बताए, उसमें मदर वाले भी हैं और बच्चे वाले भी हैं जो आपको पता होना चाहिए। एग्जाम में यहाँ से कुछ भी आ सकता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंटली आपको दिमाग में होना चाहिए। एक दो बार रिवाइज करेंगे ऑटोमेटिकली आपको आ जाएगा, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं कि यदि आप B H M first year के स्टूडेंट हैं तो materia medica and Organon of medicine आप फर्स्ट ईयर का पूरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको दी गई है। इसके अलावा सेकेंड ईयर में पैथोलॉजी ज्वाइन कर सकते हैं, थर्ड ईयर में आप जा सकते हैं, फाइनल ईयर के लिए आप या क्लिनिकल प्रैक्टिस में वहाँ पर भी आप एक कोर्स है वो ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियोस पसंद आते हैं तो इसको लाइक करें और उसमें कमेंट करें, ठीक।